हेलो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Unique Plus पर। मैं राजकुमारी आज से आपको MP CIVIL JUDGE की तैयारी कराऊंगी। चलिए चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन की तरफ। इसमें पार्ट पहला क्या है, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से क्वेश्चन आ रहे हैं इसमें। क्वेश्चन नंबर वन ए, अपन इसको ये समझते हैं कि भारतीय संविदा अधिनियम कब पारित हुआ था। तो कब पारित हुआ था आप सभी को पता होगा वैसे तो एक सितंबर अठारह सौ बहत्तर को। अब क्वेश्चन नंबर एक पढ़ते हैं अपन, क्या है इसमें कि पागल खाने का एक रोगी जो अंतरालों में स्वस्थचित हो जाता है क्या संविदा कर सकेगा? संविदा नहीं कर सकेगा। ऑप्शन नंबर बी कर सकेगा। ऑप्शन नंबर सी उन अंतरालों में जब स्वस्थ हो जाता है संविदा कर सकेगा, पूर्व स्वच्छित हो जाने के बाद भी संविदा कर सकेगा। तो इसका आंसर क्या होगा? और संविदा कर सकेगा। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की धारा बारह ये कहती है कि एक कोई व्यक्ति जो स्वच्छचित हो और एक पागल व्यक्ति जब वह स्वच्छचित होता है तो वो संविदा कर सकेगा। धारा बारह में बताया गया है कि स्वच्छचित का मतलब यानी कि जब उस पर वो वो उन दशाओं में संविदा कर सकेगा जब ठीक है। सेक्शन बारह कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। वचन यानी कि अब क्वेश्चन नंबर टू, वचन के तत्वों की संख्या क्या है, यानी कि वचन क्या है, एक व्यक्ति द्वारा दूसरों को दिया गया वचन। तो इसमें कितने व्यक्ति आ रहे हैं, ए और बी। जब कोई वचन अकेला नहीं होगा, कोई व्यक्ति वचन अपने आप से नहीं कर सकता, जब तक कोई व्यक्ति, दो व्यक्ति ना हो तब तक वचन नहीं आया होगा। ए और बी का होना जरूरी है। किसके लिए? वचन होने के लिए, प्रॉमिस होने के लिए वचन यानी कि प्रॉमिस, वचनदाता और वचन ग्रहीता जब तक कोई कोई करने वाला ना हो और ना उसे स्वीकार करने वाला ना हो तब तक कोई वचन बनेगा ही नहीं।
टू बी में इसकी परिभाषा वचन की। प्रतिग्राह क्वेश्चन नंबर तीन, प्रस्तावना प्रतिग्राहित हो जाने पर क्या हो जाती है? अगर कोई व्यक्ति किसी से कॉन्ट्रैक्ट करता है, ए बी से कॉन्ट्रैक्ट करता है और उसके द्वारा वो स्वीकार कर ली जाती है, तो क्या हो जाती है? प्रतिग्राहित यानी कि स्वीकार करना। तो प्रस्तावना प्रतिग्राहित हो जाने पर वचन हो जाती है। क्या हो जाती है? वचन। प्रस्तावना क्या हो जाती है? वचन हो जाती है। जो जब वह प्रतिग्राहित यानी किसी प्रतिग्राहित मतलब स्वीकार हो जाने पर। क्वेश्चन नंबर चार, प्रतिफल के बिना की गई संविदा क्या है? प्रतिफल के बिना की गई संविदा क्या होती है? शून्य करनी, शून्य, अवैध, अपरिवर्तनीय। तो प्रतिफल के बिना की गई संविदा शून्य होती है। ये कौन कहता है? सेक्शन ट्वेंटी फाइव। पर कुछ अपवाद भी है इसके। कौन कौन से अपवाद है? अगर कोई व्यक्ति किसी के साथ नैसर्गिक प्रेम के और स्नेह से उसे कोई चीज देता है तो इस तरह का किया गया कॉन्ट्रैक्ट शून्य नहीं होगा। और क्वेश्चन, और इसका अपवाद नंबर दो क्या है कि ऐसा व्यक्ति जो पूर्व में किसी किए हुए कार्य के लिए किसी को और अपने प्रतिफल देने का वचन करता है तो प्रतिफल तो वो शून्य नहीं होगी। तीसरी, पूर्व में किए हुए किसी उसको क्या नाम है, परिसीमा अवधि में कोई ऋण उसने लिया था और टाइम पीरियड निकल जाता है, पर तो भी वो व्यक्ति सामने वाला कि मैं तुम्हें पैसे दूँगा, तो इस तरह से किए हुए कॉन्ट्रैक्ट को प्रतिफल को शून्य नहीं कहेंगे। तो वैसे किए हुए प्रतिफलों को प्रतिफल के बिना की गई कोई कॉन्ट्रैक्ट शून्य होगा। Question number five, question number five में क्या है कि बी के लिए एक रंग चित्र बनाने का वचन कौन देता है? ए देता है। वो ये, ये क्वेश्चन कहाँ से लिया गया है? कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के फोर्टी से। इसमें कहा गया है कि ए, ए बी कौन है? एक रंग चित्र बनाने का वचन किसको देता है? ए को। तो किसको बन, ए को इस वचन का बी के लिए, यानी बी का फोटो कौन बना रहा है? बी का फोटो ए बना रहा है। तो किसको इसको किसको पूर्ति करनी पड़ेगी? ये स्वयं इसको इसका वचन का पालन करना पड़ेगा, ना कि किसी अन्य से इसका वचन का पालन करवाए। क्योंकि एक व्यक्ति की स्किल जो अगर फोटो बनाना जानता है और जिस तरह का फोटो जो बी को बनवाना है, कौन बनाना सकता है? ए ही बना सकता है। तो इसलिए ए को ही पूरी करने की पड़ेगी, उसके कॉन्ट उस कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करना पड़ेगा ए को।
इसलिए इसका ऑप्शन नंबर फोर क्या है? ए को इस वचन का पालन स्वयं करना पड़ेगा। इसके चारों ऑप्शन पढ़ते हैं अपन पहले। ए, इसके ऑप्शन नंबर ए क्या है? वचन के पालन के लिए ए किसी सक्षम व्यक्ति को नियोजित कर सकेगा। बी, ए के प्रतिनिधि इस हेतु सक्षम व्यक्ति को नियोजित कर सकेंगे। ऑप्शन नंबर सी, ए के पुत्र वचन का पालन कर सकेंगे। ऑप्शन नंबर डी, ए के को इस वचन का पालन स्वयं करना होगा। तो अगर उसकी मृत्यु हो जाती है तो इसका वच, ये कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाएगा और इसका इसका वचन का पालन कौन करेगा? अगर वह जीवित है तो ए ही इसका वचन का पालन करेगा, यानी कि फोटो ए ही बनाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ऐसा हर करार जो अप्राप्त अप्राप्त व्यय से भिन्न किसी व्यक्ति के अवरोधार्थ हो। इसका ऑप्शन नंबर आ शून्य करनी है, ऑप्शन नंबर व अवैध है, ऑप्शन नंबर सी शून्य है, ऑप्शन नंबर डी विधिमान्य है। यानी कि ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि अप्राप्त व्यय से भिन्न, यानी कि माइनर व्यक्ति के विवाह में अवरोध तो कोई डाल सकता है, पर मेजर कोई व्यक्ति जो 18 वर्ष से ऊपर की लड़की है और 21 वर्ष से ऊपर के लड़के के विवाह में कोई विघ्न कोई व्यक्ति नहीं डाल सकता। ये कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का सेक्शन 26 कहता है। ये कहता है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का 26 26 क्या कह रहा है कि विवाह के अवरोधक करार शून्य होते हैं। कोई किसी अप्रप्राप्त व्यय यानी कि माइनर व्यक्ति से भिन्न व्यक्ति के विवाह के अवरोध के करार शून्य होते हैं। अब question number seven, question number अनुकल्पी वचन की दशा में एक एक शाखा वैध और दूसरी शाखा अवैध। क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर आ क्या कह रहा है कि ऐसे वचन का परिवर्तन कराया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर बी, किसी भी शाखा का परिवर्तन नहीं कराया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सेवन का सी, केवल वैध शाखा ही परिवर्तन कराया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर डी, न्यायालय की अनुमति से दोनों शाखाओं का परिवर्तन कराया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन कहाँ से लिया गया है? कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के धारा अट्ठावन से लिया गया है, जिसमें कहा गया है कि अगर कोई संविदा जो जो कि एक एक अवैध है और दूसरी लीगल है यानी कि वैध है, तो उसके लिए एक वैध शाखा का परिवर्तन कराया जा सकता है, ना कि अवैध और अवैध दोनों का कराया जा सके। अवैध और वैध दोनों का, यानी कि लीगल और इलीगल दो चीजें होती हैं, यानी कि वैध और अवैध। तो केवल वैध शाखा का ही परिवर्तन कराया जा सकेगा, केवल वैध शाखा का परिवर्तन कराया जा सका। सेक्शन अट्ठावन से लिया गया है ये क्वेश्चन।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक संगीत समारोह में तो एक हजार रुपये पर जो अग्रिम दिए जाते हैं, क्वेश्चन आप लोगों को दिखाई तो दे रहा होगा, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं इसे। ठीक है दोस्तों, अब question number eight, question number eight क्या कह रहा है कि एक संगीत समारोह में हजार रुपए पर जो अग्रिम दिए गए जाते हैं, बी के लिए गाने की संविदा करती है, का इतनी रुग्ण है कि गा नहीं सकती है, यानी कि आयोजन कौन कर रहा है, बी कर रहा है एक संगीत समारोह का, बी एक संगीत समारोह का आयोजन कर रहा है जिसमें कौन संगीत गाएगा, ए, और बी इसे क्या दे रहा है, हजार रुपए अग्रिम दे रहा है कि मैं तुम्हारे साथ कॉन्ट्रैक्ट कर रहा हूं दस हजार रुपए का, कि अगर मेरे यहाँ आप गाना गाने आओगे तो मैं आपको दस हजार दूंगा, पर जहाँ उसे अग्रिम यानी कि कुछ राशि उसे पहले दे रहा है, जिस जो क्या हजार रुपये है। बी जो गाने वाली है, कोई महिला है जो गाने रुग्ण यानी बी कह गा नहीं सकती है, बी क्या होगी बीमार, यानी कि बी इतनी रुग्ण है कि गा नहीं सकती, यानी कि बीमार हो गई है और उसको गाना है तीस तारीख को और वो बीमार हो गई है, अब वो गा नहीं सकती है, तो क्या करना है, वो उसमें इसके लिए क्या करेगा, क्या वह अग्रिम दिए हुए पैसों को लौटाएगी, क्या वह उसको प्रतिकर देने के लिए बाध्य होगी। तो चलिए इसके लिए ऑप्शन पढ़ते हैं। इसके ऑप्शन नंबर आ का केवल उन लाभों की हानि के लिए प्रतिकर देने के लिए आबद्ध है जो बी को होते यदि का गा सकती, किंतु वह दिए गए अग्रिम हजार रुपए लौटाने के लिए बाध्य नहीं है। बी ए ना तो उसे दिए हुए अग्रिम हजार रुपए लौटाने हेतु बाध्य है, ना उन लाभों को हानि के लिए प्रतिकर देने के लिए आबद्ध है जो बी के होते यदि का गाती।
का उन लाभों की हानि के लिए प्रतिकर देने के लिए आबद्ध है? ऑप्शन नंबर सी, उन का उन लाभों की हानि के लिए प्रतिकर देने के लिए आबद्ध नहीं है जो बी के होते यदि गा गा सकती, किंतु उसे अग्रिम दिए हुए हजार रुपए खा को लौटाने होंगे। का उन लाभों की हानि की प्रतिकर देने के लिए आबद्ध नहीं है जो बी को होते यदि का गा सकती, किंतु उसे अग्रिम दिए हुए रुपए की राशि खा को लौटानी होगी। तो इसमें क्या ऑप्शन आएगा कि वह उन लाभों का प्रतिकर देने के लिए आबद्ध नहीं है और ना किंतु उसे अग्रिम लौटाने भी नहीं होंगे, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट उसके द्वारा तोड़ा नहीं गया है, क्योंकि वो अनुपस्थित किस लिए है, किस लिए, क्योंकि वो अनुपस्थित इसलिए है कि वह रुग्ण है, यानी कि बीमार हो गई है। इसको ऑप्शन नंबर ए है आंसर। अब question number nine, question number nine एक सौ तिरसठ से लिया गया है, सेक्शन एक सौ तिरसठ से। क्या कह रहा है कि ए एक गौ को देखभाल के लिए किसके पास छोड़ता है, बी के पास, बी की अभिरक्षा में छोड़ता है। ए है जो बी की अभिरक्षा में कौन को छोड़ता है, अपनी गाय को। तो, तो गाय छोड़ता है, गाय गौ को बछड़ा पैदा होता है, यानी कि उसकी गाय को एक बछड़ा पैदा होता है तत्प्रतिकूल संविदा के अभाव में, यानी कि उन दोनों में कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ है, इसकी अभिरक्षा में छोड़ जाता है। किसको छोड़ जाता है, अपनी गाय। ए अपनी गाय को बी की अभिरक्षा में छोड़ जाता है कुछ दिनों के लिए, और वह क्या गाय, और कुछ दिन बाद उसकी गाय को एक बछड़ा होता है। क्या बछड़ा, अब ऑप्शन हम अपन पढ़ते हैं, उनके बीच कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। ऑप्शन नंबर आ, ऑप्शन नंबर क्या कहता है कि बी केवल वह गौ का को प्रदत्त करने के लिए आबद्ध है, बी वह गौ और बछड़ा ए को प्रदत्त करने के लिए आबद्ध है, बछड़े का आधा मूल्य दिए जाने के लिए गौ और बछड़ा प्रदत्त करने के लिए आबद्ध है। दा बछड़े का एक तिहाई मूल्य दिए जाने पर खा गौ और बछड़ा प्रदत्त करने के लिए आबद्ध है। तो वो कह रहा है कि ऑप्शन के अगर उनके बीच कोई संविदा नहीं है, उन्होंने कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया है, जब उसने उसके अभिरक्षा में अपनी गाय को सौंपा था तो उसने ये नहीं कहा था कि मैं आज तुम्हें ये गाय दे जा रहा हूँ, क्या इसके कोई होगा या नहीं होगा, तो ये इसके बच्चा पैदा होगा तो मुझे आप दोगे या नहीं दोगे, तो इसका इस तरह से उनको कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है तो उसे गाय और बछड़ा दोनों देना होगा। इसका क्या है का ऑप्शन नंबर बी।
बी ऑप्शन नंबर क्या है कि बी को वह गौ और उसका बछड़ा ए को प्रदत्त करने के लिए अवैध है, क्योंकि ये गाय उसकी है, ना कि उसने बेची है। क्वेश्चन नंबर टेन, सामान्यतः विक्रय में खोई हुई चीजें, यानी कि ये कह रहा है क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर टेन, ये कह रहा है कि सामान्यतः विक्रय होने वाली खोई हुई चीज को कोई पड़ी पड़ी पाने वाला बेच सकेगा और पाई गई चीज के बारे में पड़ी पाने वाले के विधिपूर्ण प्रवार उसके मूल्य के कितने तक पहुँच जाएँगे, एक चौथाई तक, आधे तक, एक तिहाई तक, एक दो तिहाई तक। तो क्वेश्चन नंबर टेन कहाँ से आया है? कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के सिक्सटी एट से आया है। उसमें कहा गया है कि कोई व्यक्ति जिसको कोई चीज मिलती है और वो मिलती है तो उसको कितने तक यूज कर सकेगा, कितनी राशि उस चीज से अगर उस पर खर्च करता है तो कितने तक वसूल कर सकेगा। वो कह रहा है कि उस चीज को बेचकर दो तिहाई तक, दो तिहाई तक आप उसके मूल्य को ले सकते हो, जब आपने उस पर इतना इन्वेस्ट किया है। कितना? दो तिहाई। एक सौ अड़सठ में क्या कहा गया है कि आप उससे उस पड़ी कोई व्यक्ति, जैसे कि <coughs> एक को एक अंगूठी पाई है किसी की, <coughs> एक को एक अंगूठी, एक रिंग पाई है किसको, और बी उसका मालिक है, किसका? अंगूठी का मालिक कौन है? बी है। तो ए क्या करेगा? ए उस अंगूठी को, क्या नाम है, अंगूठी को, अब उसने क्या किया कि उसके अंगूठी के मालिक का पता करने के लिए उसने उसमें समाचार पत्र में इश्तेहार निकलवाया, पंपलेट छपवाए, उन सभी का खर्चा काट सकेगा उस अंगूठी को बेचकर, यानी कि उसमें से कितना, दो तिहाई तक वो अपना पैसा वसूल कर सकेगा उस अंगूठी को। उसको इतना राइट है उसमें कि वो उसमें से दो तिहाई तक रुपया अपना प्राप्त कर सके। कितना आंसर आएगा इसका? दो तिहाई। उपअभिकर्ता के, इसका क्वेश्चन नंबर इलेवन, उपअभिकर्ता के संबंध में कौन सा कथन सही है? उसे अभिकरण में कारोबार के मालिक द्वारा नियोजित किया जाता है, उसे अभिकरण में कारोबार के <coughs> मूल अधिकार, <coughs> सॉरी दोस्तों, उसे अभिकरण के कारोबार में मूल अभिकर्ता द्वारा नियोजित किया जाता है, वह मालिक के नियंत्रण के अधीन कार्य करता है, वह अभिकर्ता व अभिकर्ता के कार्यों के लिए उत्तरदायी नहीं है। तो इसमें क्या है कि अभिकर्ता के संबंध में क्या है, तो वो कौन है? उप अभिकर्ता मूल अभिकर्ता द्वारा उप अभिकर्ता, इसका क्वेश्चन नंबर इलेवन, <coughs> उसका क्वेश्चन नंबर इलेवन उप अभिकर्ता के संबंध में क्या सही है? उप अभिकर्ता उसे अभिकरण के कारोबार के मालिक द्वारा नियोजित किया जाता है, उसे अभिकरण के मूल अभिकर्ता द्वारा नियोजित किया जाता है, उसे उसे मालिक के नियंत्रण के अधीन कार्य करता है, वह अभिकर्ता उप अभिकर्ता के कार्यों के लिए मालिक के प्रति उत्तरदायी नहीं है। तो किसके द्वारा नियोजित किया जाता है? किसके द्वारा नियोजित किया जाता है? उसे अभिकरण में मूल अभिकर्ता द्वारा। उप अभिकर्ता ये सेक्शन, ये सेक्शन 91, 191 कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का 191 है। उसमें क्या कहा गया है कि जो अभिकर्ता होता उप अभिकर्ता यानी कि सब टेन, सब एजेंट, सब एजेंट यानी कि एजेंट का भी एक एजेंट, यानी कि एक व्यक्ति एजेंट है, ए एक मालिक है, इसका एक एजेंट बी है, इस बी द्वारा भी एक एजेंट रखा जाना यानी कि सी को रखा जाना उप अभिकर्ता कहलाता है। सब एजेंट यानी कि दो बी के, बी के अंडर में भी रहने वाला उप अभिकर्ता कहलाता है। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बी को ए ए प्राधिकार देता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या है कि बी को ए ये प्राधिकार देता है कि एक भूमि बेच दे और उस विक्रय के आगाम में से उन ऋणों का संदाय कर ले जो ए द्वारा शोधे हैं। किसी अवैध संविदा के अभाव में क्या हो जाएगा, यानी कि इस क्वेश्चन बी ट्वेल्व का, ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर आ, ए इस प्राधिकार का प्रतिसंहरण कर सकता है। बी क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का ऑप्शन नंबर बी उसका क्या कह रहा है कि ए उन्मत्त उन्मत्ता के प्राधिकार का प्रवेशन हो सकता है, सी ए की मृत्यु का प्राधिकार का प्रवेशन हो सकता है, डी ए इस प्राधिकार का प्रतिसंहरण नहीं कर सकता और ना ही इसकी मृत्यु उन्मत्ता से प्राधिकार का प्रवेशन हो जाएगा। तो ये से, ये एग्जाम्पल कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के 202 का एग्जाम्पल है, उसमें कहा गया है। इसको अब मैं समझाती हूँ आपको।
कहाँ से लिया गया है? कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के 202 से लिया गया। कह रहा है कि बी को ये प्राधिकार देता है, बी को कौन, बी को ए ये प्राधिकार देता है, तो प्राधिकार कौन दे रहा है? ए। राइट कौन दे रहा है? बी को ए दे रहा है। क्या दे रहा है कि ए की भूमि बेच दे और उन विक्रय के आंगों में से उन ऋणों का समुदाय कर ले जो ए द्वारा शोध दें। ठीक है, यानी कि बी पर, बी के कुछ रुपए किस पे शोध दें? ए पर। इस पे किस पे? बी के पैसे किस पे हैं? रुपए ए पर। और यानी कि इसके, तो इसको किसने, किसने राइट दिया था? एक भूमि भी किसकी है? भूमि किसकी है? ए की। और राइट कौन दे रहा है? बी को ए दे रहा है। और बी के क्यों दे रहा है? क्योंकि बी के पास, बी के रुपए किस पर हैं? ए पर। तो इसमें बी के पास, बी के रुपए जो ए पे हैं, तो राइट कौन दे रहा है? ए। तो उसमें क्या कहेगा वो कि उस भूमि को बेच देगा, तो उसका, इसका क्या है कि वो उसका नियम समुदाय के अभाव में उसको वो कर सकेगा, खत्म कर सकेगा? नहीं। इसका आंसर क्या है? डी। ए इस प्राधिकार का प्रतिसंग्रहण नहीं कर सकता। अगर उसने इस तरह का उसे राइट दिया है कि तुम मेरी भूमि बेचकर मेरे पर जो पैसे हैं आप वसूल कर लो, तो इसका वो कॉन्ट्रैक्ट खत्म नहीं कर सकता है, उसको उसका पालन करना होगा। क्या कह रहा है कि ए इस प्राधिकार का प्रतिसंग्रहण कर सकता है, नहीं कर सकता है, और ना ही उसकी मत, मृत्यु या उन्मत्तता से, या अगर वो मर भी जाता है और उसके, और उसकी उन्मत्त यानी कि अगर वो पागल हो जाता है तो भी उस अधिकार का प्रवेशन हो सकता है, ना ही उसका प्रवेशन यानी कि तो भी ये अधिकार खत्म नहीं होगा। जब उसने इसको इसका राइट दिया है कि तुम मेरे, मेरी भूमि बेचकर अपने ऋणों का वसूल कर सकते हो मेरे से, तो इसका कॉन्ट्रैक्ट खत्म नहीं होगा। इस तरह का दिया गया, इस तरह का कोई अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट करता है तो ये मान्य होगा। अब चलिए सीपीसी, सीपीसी सिविल प्रक्रिया संहिता, MP CIVIL JUDGE, MP CIVIL JUDGE में आने वाला पार्ट सिविल जज।
सिविल जज में सिविल प्रक्रिया संहिता 1908, तो ये कब से लागू हुई है? 1 जनवरी 1909 से लागू हुई है। प्रवृत्त की दिनांक सिविल प्रक्रिया संहिता की 1 जनवरी 1909। जिला, अब क्वेश्चन नंबर पढ़ते हैं अपन। क्वेश्चन, जिला न्यायालय के संदर्भ में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? यानी कि जिला न्यायालय को किसकी पावर है? क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि जिला न्यायालय के संदर्भ में क्या सही नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर, इसका क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर आ, वह ऐसे विवाद, अपील या अन्य कार्रवाइयों को जो उसके सामने विचारणा निपटारे के लिए लंबित है, अपने अधीनस्थ किसी ऐसे न्यायालय को अंतरित कर सकेगा जो उसका विचारण करने या उसे निपटाने के लिए सक्षम है। ठीक है, ये कह रहा है कि जिला न्यायालय को क्या पावर है? जिला न्यायालय को ऐसे विवाद, अपील, यानी कि या तो कोई डिस्प्यूट हो या कोई अपील आई हो या अन्य कोई कार्रवाई है जो उसके सामने निपटारे के लिए लंबित हैं, अपने अधीनस्थ किसी न्यायालय को अंतरित कर सकेगा और उसका विचारण करने या न करना या निपटाने के लिए सक्षम है, जो उसका विचारण करने और उसे निपटाने के लिए सक्षम है। जिला न्यायालय अपने सामने कोई भी वाद, किसी विवाद में या अपील में या अन्य किसी निपटारे के लिए कोई आया है मामला, तो अपने अधीनस्थ किसी को भी ट्रांसफर कर सकता है। ऑप्शन नंबर आ ये कहता है। ऑप्शन नंबर बा, वह अधीनस्थ किसी न्यायालय में लंबित किसी वाद, अपील या अन्य कार्रवाइयों को प्रत्याहरण कर सकेगा। ये कह रहा है कि क्या अ, अ, जिला न्यायालय है कहीं से विड्रॉ कर सकेगा कोई वाद अपील है? हाँ, तो ये ऑप्शन नंबर ये कह रहा है। और ऑप्शन नंबर सी कि वह वाद, अपील या अन्य कार्रवाइयों को अपनी अधीनस्थ किसी न्यायालय से प्रत्याख्यात की गई है, वह स्वयं विचारण निपटारा या निपटारा कर सकेगा अथवा उसे ऐसे किसी अन्य न्यायालय को अंतरित कर सकेगा जो उसके अधीनस्थ हो, उसका विचारण निपटारा करने के लिए सक्षम हो। तो वह कह रहा है ऑप्शन नंबर सी कह रहा है कि अधीनस्थ न्यायालय जो उसका विचार कर रहा है तो उसे मंगा सकेगा, स्वयं विचारण कर सकेगा उसका और निपटारा कर सकेगा, अन्य न्यायालय को उसे अंतरित कर सकेगा। किसको? ये सब पावर किसकी है? जिला न्यायालय के संदर्भ में बता रहा है। तो इसमें क्या है कि वह उस, और ऑप्शन नंबर दा, वह उस वाद अपील या अन्य कार्रवाइयों को उसी न्यायालय को पुनः अंतरित नहीं कर सकेगा।
और उस जिससे उसका प्रत्यर्पण किया गया था। तो ऑप्शन इसमें क्या है, ये क्या पूछ रहा है, सही नहीं है। हमें हमेशा ये देखना है कि क्या पूछा गया है, सही नहीं है यानी कि नेगेटिव क्वेश्चन पूछ रहा है। क्या जिला न्यायालय को क्या पावर है और क्या नहीं है, इसके बारे में क्वेश्चन नंबर ये पूछ रहा है। क्वेश्चन नंबर तो ये सेक्शन कहाँ, सीपीसी का धारा 24 है, सेक्शन 24 है, उसमें बताया गया है जिला न्यायालय और हाई कोर्ट की पावर। तो इसमें केवल किसकी पावर पूछी अभी, जिला न्यायालय की, सेक्शन 24, जिसमें क्या बताया गया है, अंतरण और प्रत्यर्पण की शक्तियां। अंतरण यानी कि किसी मामले को ट्रांसफर करने की और उसे विड्रॉ करने की, यानी कि वहां से लेन खत्म करने या किसी अन्य न्यायालय को भेजने की जो पावर है न्यायालय की क्या है। तो इसमें ऊपर ऑप्शन नंबर आ, ऑप्शन नंबर बा, ऑप्शन नंबर सा, ये तीनों सही हैं। यानी कि उसे वो तो अंतरित भी कर सकता है जिला न्यायालय निपटारे के लिए जिस जो सक्षम है उसको। सेकंड ऑप्शन क्या है, अगर उसके सामने कोई मामला लंबित है तो उसका प्रत्यर्पण भी कर सकेगा और अन्य कार्रवाइयां कर सकेगा। और वह तीसरा ऑप्शन क्या है, अपील अन्य कार्रवाइयों को जो स्वयं निपटारे, स्वयं विचारणा निपटारा कर सकेगा, यानी कि किसी अन्य न्यायालय से खुद मंगा सकेगा या उसे अंतरित कर सकेगा, ये भी पावर उसकी है। पर ये क्या कह रहा है कि उसे अन्य न्यायालय को पुनः अंतरित, यानी कि क्या जिला न्यायालय जिस न्यायालय से मामले को उसने मंगाया है उसे पुनः अंतरित कर सकता है या नहीं कर सकता। तो यहाँ ऑप्शन क्या लिखा है फोर्थ में कि नहीं कर सकता, जबकि कर सकता है। अगर उसने जिस न्यायालय से उसे मंगाया है उसे पुनः ट्रांसफर कर सकेगा। सेक्शन 24 में कहा गया है कि <coughs> कि वह उस मामले को भी उसे अंतरित कर सकेगा, पुनः यानी कि पुनः उसे ट्रांसफर कर देगा। ऑप्शन नंबर दा इसका गलत है। इसका क्वेश्चन सी सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा 34, न्यायालय डिक्री की तारीख की संदाय की तारीख तक या ऐसे पूर्वोत्तर तारीख तक जो न्यायालय ठीक समझे कितनी ब्याज दिला सकेगा, ऐसे ब्याज की दर कित वार्षिक से अधिक नहीं होगी। यानी कि ये कह रहा है कि अगर कोई व्यक्ति जिसका मामला निपट जाता है और वो उस तारीख से उसको क्या नहीं करता है, उसको पेमेंट नहीं करता है और न्यायालय ने ऑर्डर कर दिया है, तो वार्षिक दर कितनी ब्याज लगाएगा, छह परसेंट ब्याज लगाएगा। सेक्शन 24 में क्या कहा है कि अगर कोई व्यक्ति अपने काम को पालन नहीं करता है, जैसे किसी मामले में डिक्री पारित की गई है और उस पर कोई वो लगाया गया है, तो कितने परसेंट ब्याज जमा करानी होगी इसे, छह परसेंट तक जमा करानी होगी।
क्वेश्चन क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन, मिथ्या या तंग करने वाले दावों प्रतिरक्षाओं के लिए प्रतिकारात्मक खर्चे के रूप में कोई न्यायालय जिस रकम के संदाय का आदेश कर सकेगा वह रकम क्या होगी? यानी कि ये कहाँ से लिया गया है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन कहाँ से लिया गया है? सेक्शन थर्टी फाइव ए से। कह रहा है कि अगर कोई व्यक्ति मिथ्या तंग, यानी कि किसी व्यक्ति को वैसे ही तंग करने के मामले से अगर मेलाफाइडली यानी कि सद्भावना पूर्वक उसका नहीं है कि यानी कि उसके अधिकारों का हनन ही नहीं हुआ है और तो भी वो मामला कोर्ट में ले आया है, तो क्या करेगा कोर्ट? उस अगर वो त, अगर मिथ्या तंग करता है तो उसके लिए उसे क्या करेगा? उस पे उस पे उस क्या करेगा? ऑप्शन क्या है इसमें? प्रतीकात्मक खर्चे दिलाएगा। यानी कि कोई व्यक्ति किसी को अननेसेसरी बात करता है और कोर्ट में मिथ्या रूप से तंग करने के लिए आता है तो उस पर क्या लगाएगा? उस पर खर्चे लगाएगा और वो रकम संदाय का आदेश कर सकेगा, वह रकम होगी। ऑप्शन नंबर आ, दो हजार रुपये या उसकी धन संबंधी अधिकारिता की परिसीमा तक रकम जो भी कम हो, तीन हजार रुपये उसी धन संबंधी अधिकारिता की परिसीमा तक रकम जो भी कम हो, चार हजार रुपये या उसकी धन संबंधी अधिकारिता की रकम जो भी कम हो, पाँच हजार रुपये उसे धन संबंधी अधिकारिता परिसीमा की रकम में जो भी कम हो से अधिक तक नहीं होगी। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा इसका? ऑप्शन नंबर तीन हो, इसका नंबर ऑप्शन नंबर बी होगा कि तीन हजार रुपये और उसकी धन संबंधी अधिकारिता की सीमा तक जो भी रकम होगी वो उससे दिलाएगा उस पार्टी को जिसको अननेसेसरी उस व्यक्ति द्वारा तंग किया गया है, यानी कि मामला नहीं था और अन, अनजायज रूप से उसे न्यायालय में उसे तंग किया गया है। अब question number twenty eight, question number twenty eight, question number twenty eight, ठीक है, चलिए दोस्तों हम इस सेशन को यहीं ख़त्म करते हैं।